दुनिया में कई ऐसी जगह हैं जो अपने आप में कई रहस्य समेटे हुए हैं। उन्हीं जगहों में एक है मिस्र और वहाँ के pyramid. मिस्र की सबसे रहस्यमयी कलाकृति है the great pyramid of Giza, जो दुनिया के सात अजूबों में से एक है। वैसे तो यहाँ के पिरामिडों का इतिहास साढ़े चार हज़ार साल पुराना बताया जाता है, लेकिन आज भी इन पिरामिडों से जुड़े कई रहस्य हैं जिनके बारे में सही जानकारी किसी को भी नहीं है। इन पिरामिडों को उस समय बनाया गया था जब इनके निर्माण में मदद करने के लिए कोई आधुनिक उपकरण या मशीनें नहीं थीं, कोई पहिए या यहाँ तक कि स्टील भी उनके लिए उपलब्ध नहीं थी। तो आइए जानते हैं इन्हीं पिरामिडों के बारे में।
दुनिया भर में बने रहस्यमय ढांचे,
मानो दुनिया भर के सारे प्राचीन बिल्डर्स एक ही स्कूल में गए हों।
शानदार स्मारक जिनसे शक्तिशाली ऊर्जा निकल रही है।
अंदर जाकर ऐसा आभास होता है कि इसे बनाने वाला इस दुनिया का नहीं, बल्कि दूसरी दुनिया का है।
क्या प्राचीन मनुष्यों ने पिरामिड्स को कब्रों को रखने के लिए बनाया था?
वो समाधि बताना चाहते थे। अच्छी बात है, पर 25 लाख पत्थरों वाली इतनी बड़ी समाधि क्यों?
या पिरामिड्स बनाने के पीछे उनका मकसद कुछ और ही था?
जो भी सभ्यता इस कॉम्प्लेक्स pyramid नेटवर्क को बना रही थी या बनवा रही थी, इसके लिए जिम्मेदार थी, वो ज़रूर बहुत ही एडवांस थी। हो सकता है वो एलियंस थे।
भारत में और दूसरे कई देशों में लोग मानते हैं कि अतीत में दूसरे ग्रह के लोग धरती पर आते थे। क्या यह वाकई सच है? क्या एंशिएंट एलियंस की वजह से ही हमारा इतिहास इतना रहस्यमयी है? और क्या पिरामिड्स बनाने के पीछे कोई राज है? ऐसा राज जो हमें एलियंस से जोड़ता है? वो कौन थे? वो क्यों आए थे? वो पीछे क्या छोड़ गए? वो कहाँ चले गए? क्या वो वापस आएंगे?
हम लगभग साढ़े चार हज़ार साल पहले के प्राचीन मिस्र की बात कर रहे हैं, जब गीजा के महान पिरामिडों का निर्माण शुरू हो गया। लोगों ने गिरजाघर और गगनचुंबी इमारतों का निर्माण करना सीखा और इसी के फलस्वरूप ये विशालकाय इमारतें दिखाई दी। pyramid आज भी आधुनिक वैज्ञानिकों के लिए एक रहस्य है कि इन पिरामिडों को साढ़े चार हज़ार साल पहले कैसे बनाया गया था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि ये प्राचीन दुनिया के सात अजूबों में से एक हैं। वे उनमें से भी सबसे पुराने हैं और प्राचीन दुनिया के एकमात्र अजूबे हैं जो आज भी मौजूद हैं। लेकिन गीजा का pyramid उस समय का पहला pyramid नहीं था। पहला pyramid, जिसे स्टेप pyramid कहा जाता है, इन पिरामिडों से भी लगभग 80 साल पहले बनाया गया था। 2630 ईसा पूर्व में राजा जोसर के लिए गीजा का पहला pyramid फेमस होने के लिए नहीं बनाया गया था, लेकिन फिर भी ये बहुत फेमस हो गया। ये पत्थर की छह सीढ़ीदार परतों का एक pyramid था जो कि 204 फीट ऊंचा था और 19 मंजिला इमारत जितना ऊंचा था।
राजा जोसर के लिए बनाई गई pyramid उस समय की सबसे ऊँची इमारत थी। ये सिर्फ एक pyramid नहीं था, हालाँकि ये इमारत आंगनों सहित पूरे परिसर से घिरा हुआ था। प्राचीन मिस्र में लोग पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, इसलिए हर कोई, विशेष रूप से राजा, ये कंफर्म करना चाहता था कि उसके पास पुनर्जन्म के बाद तैयार होने के लिए सब कुछ है। इसलिए pyramid परिसर में पूरी तरह से बहुत सारी वस्तुओं को रखा जाता था जिसे लोग रोजाना इस्तेमाल करते थे। परिसर में एक pyramid और एक प्रकार का महल शामिल था। उन इमारतों में कई चीज़ें थीं जो राजा को पसंद थीं और पुनर्जन्म के बाद उन्हें एक दिन फर्नीचर, भोजन और सोने के बर्तन की आवश्यकता हो सकती थी। जोसर के बाद pyramid बनाना आम बात हो गई थी, लेकिन कई pyramid समाप्त नहीं हुए थे। आमतौर पर एक pyramid को बनाने में लगभग 20 साल या उससे अधिक का समय लगता था। कई शासकों ने तो इससे बहुत कम समय लिया था। कुल मिलाकर सौ से अधिक pyramid हैं। इनमें सबसे प्रसिद्ध pyramid गीजा के महान pyramid हैं। गीजा के तीन प्रसिद्ध पिरामिडों में से पहला और सबसे बड़ा pyramid खुफू का महान pyramid फेरौन खुफू के लिए 2440 ईसा पूर्व के आसपास बनाया गया था। शुरुआत में यह चार सौ इक्यासी मीटर लंबा था, जो 40 मंजिला इमारत जितना ऊँचा था। दूसरा pyramid लगभग 2520 ईस्वी पूर्व के आसपास खुफू के बेटे काफरे के लिए बनाया गया था। यह खुफू के pyramid से थोड़ा छोटा था। यह चार सौ बहत्तर फीट लंबा था और 29 मंजिला इमारत जितना ऊँचा था। खुफू का महान pyramid स्फिंक्स की प्रसिद्ध मूर्ति के साथ है। स्फिंक्स में एक शेर का शरीर और एक मानव सिर है, जिसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों की रक्षा के लिए बनाया गया था। मूल रूप से इसका रंग लाल था और इसकी एक नाक थी। इसके कानों से लाल लिक्विड का निशान अभी भी देखा जा सकता है, लेकिन कोई नहीं जानता कि स्फिंक्स की नाक कहाँ गायब हो गई। कुछ समय के लिए स्फिंक्स एक प्रकार का जमीन के नीचे छिपा हुआ भाग था, जो उसके कंधों तक रेत से ढका हुआ था। 1800 के दशक की शुरुआत में 160 लोगों की एक टीम के साथ बाहर निकाला गया था। गीजा का तीसरा pyramid सबसे छोटा है। इसे लगभग 2490 ईस्वी पूर्व के आसपास काफरी के बेटे मेनकर के लिए बनाया गया था। यह दो सौ अट्ठानवे फीट लंबा था, जो 20 मंजिला इमारत जितना ऊँचा है। पिरामिडों को कंपास के पॉइंट्स के साथ एक लाइन में बनाने के लिए डिजाइन किया गया था और इस पर सूर्य की रोशनी सीधी गिरती है। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि उस समय कोई कंपास था ही नहीं। प्राचीन मिस्रवासी खुद दिशाओं का पता लगाते थे और पिरामिडों को लाइनर करने के लिए उन्होंने मेनली दो नक्षत्रों को अद्भुत सटीकता के साथ उपयोग किया था। pyramid चिकने सफ़ेद चूना पत्थर से ढके थे और सूर्य की किरणों को प्रतिबिंबित करने के लिए सोने चांदी से टॉप को बनाया गया था। बाद में सफ़ेद चूना पत्थर दूसरे राजाओं द्वारा पिरामिडों से ले लिया गया और दूसरी इमारतों के लिए इस्तेमाल किया गया। वैज्ञानिकों ने अनुमान लगाया कि प्राचीन मिस्रवासियों ने पहले pyramid के निर्माण के लिए 2.3 मिलियन बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया था और प्रत्येक पत्थर का वजन एक टन से अधिक था, जो कि एक गैंडे का वजन होता है। कुछ पत्थर और भी बड़े और भारी थे, लगभग साढ़े चार हजार साल पहले के हाथी जितने भारी। उस समय पिरामिडों का निर्माण करने के मदद करने के लिए कोई आधुनिक उपकरण या मशीनें नहीं थीं। कोई पहिए, यहाँ तक कि स्टील भी उनके लिए उपलब्ध नहीं थी।
उनके लिए उपलब्ध एकमात्र धातु तांबा था। आज भी वैज्ञानिक ये निश्चित रूप से नहीं जानते हैं कि मिस्र के लोग कैसे pyramid बनाने में कामयाब रहे। मिस्र की प्राचीन किताबों में भी ये कहीं नहीं लिखा है। कुछ लोग यह भी सोचते हैं कि मिस्रवासी इसे अपने रहस्य के रूप में रखना चाहते थे और इसे जानबूझकर कहीं नहीं लिखा गया था। वैज्ञानिकों का कहना है कि लगभग बीस हज़ार लोगों ने प्रत्येक pyramid पर काम किया और एक pyramid को बनाने में लगभग बीस साल लगे। यह शायद एक राष्ट्रीय परियोजना थी। निर्माण स्थल संसाधनों से भरा था और मिस्र के सभी हिस्सों से भोजन और ज़रूरी चीज़ों का योगदान होने की संभावना थी। इतने सारे समर्थन के बाद भी ये स्पष्ट नहीं है कि लोग ट्रांसपोर्ट कैसे करते थे और इतने बड़े पत्थरों को कैसे इकट्ठा करते थे। एक थ्योरी से पता चलता है कि पत्थरों को नील नदी के ऊपर नावों में ले जाया जाता था। उन्हें इन विशाल पत्थरों का निर्माण स्थल पर ले जाना पड़ता था। वे शायद लकड़ी के स्लेज का इस्तेमाल करते थे। उन्हें खींचना बहुत मुश्किल नहीं। पानी की सही मात्रा के साथ मिश्रित रेत काफ़ी चिकनी थी और एक टन वजन वाली चट्टान के साथ भी दस लोग आसानी से स्लेज को एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते थे। आखिर में एक आखिरी समस्या जिसमें उन्हें पत्थरों को उठाकर सही जगह पर रखना था। पुरातत्ववादियों ने रैम सिस्टम के अवशेषों की खोज की, जो कि पिरामिडों के निर्माण के समय की है। सबसे अधिक संभावना है कि मिस्रवासियों ने इन बड़े-बड़े पत्थरों को एक जगह से दूसरी जगह खींचने के लिए एक अनूठी प्रणाली तैयार की थी, लेकिन कोई नहीं जानता है कि ये वास्तव में कैसा दिखता था। आश्चर्य की बात है कि pyramid के अंदर बहुत कुछ नहीं है। इसमें से ज़्यादातर केवल बहुत कम खुली जगह के साथ ठोस पत्थर हैं। आइए गीजा के सबसे बड़े pyramid के अंदर तेजी से एक नज़र डालें। प्रवेश द्वार से दो सीढ़ियाँ हैं, एक नीचे जा रही है और दूसरी नीचे उतरती हुई आपको अंडरग्राउंड एक कमरे में ले जाती है जहाँ फिरौन है, लेकिन इस pyramid में नहीं है क्योंकि खुफू अकेला रहना चाहता था। अंडरग्राउंड कमरा आंशिक रूप से अधूरा है। खुफू के ताबूत वाले कमरे को राजा का कमरा कहा जाता है, यह ऊपर है। राजा के कमरे के नीचे एक कमरा है जिसे रानी का कमरा कहा जाता है। हालांकि इस कमरे में कोई रानी नहीं है और यह भी निश्चित नहीं है कि इस कमरे को ऐसा क्यों कहा जाता है। दुर्भाग्य से इनमें से किसी भी कमरे की दीवार पर कोई डिजाइन नहीं है, वो सब खाली हैं। यदि आप उन्हें देखना चाहते हो तो आपको दूसरे कमरों में जाना चाहिए जो कि सजाए गए हैं। वो सब कलाकृतियां प्राचीन मिस्र की संस्कृति और दैनिक जीवन को दर्शाती हैं। दीवारों में लिखे गए शब्द शोधकर्ताओं को उनकी भाषा और रहन-सहन को जानने में मदद करती हैं। दुख की बात है कि जो खजाने कभी pyramid में थे वे लंबे समय से चोरी होते आए हैं। उस कमरे से pyramid के अंदर कई सुरंगें हैं, कई कमरे और गुप्त रास्ते भी हैं। वैज्ञानिक कुछ दशकों से वहां कैमरे के साथ छोटे रोबोट भेज रहे हैं और रोबोट ने दीवारों पर डिजाइन के साथ थोड़ा ऊपर एक और कमरे की खोज की है। लेकिन आज भी ज़्यादातर पिरामिडों के बारे में किसी को कुछ नहीं पता है। ये बात आज भी एक रहस्य है कि इन्हें कैसे बनाया गया था। मिस्रवासियों ने एक ऐसा रहस्य बनाया जिसे साढ़े चार हज़ार वर्षों में आज तक कोई भी नहीं तोड़ सका। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।